दोस्तों, अगर आपको यह संकेत मिलते हैं तो समझ लें कि आपके घर में ईश्वर का वास हो चुका है। क्या है वह संकेत, आइए इस वीडियो के माध्यम से आपको बताते हैं। दोस्तों, भगवान को प्रसन्न करने के लिए मनुष्य बहुत सारी पूजा पाठ और व्रत करता है ताकि भगवान की कृपा उन पर बनी रहे और उन्हें अपने जीवन में किसी भी तरह की समस्याओं का सामना ना करना पड़े। दोस्तों, यह तो हम सभी लोग जानते हैं कि भगवान की पूजा अर्चना करने से वह हमसे प्रसन्न होते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि भगवान हमें इस बात का भी संकेत देते हैं? आइए जानते हैं इन संकेतों के बारे में जो ईश्वर आपको बताते हैं कि ईश्वर की विशेष कृपा आप पर बनी है। जब आप सो रहे होते हैं और ब्रह्म मुहूर्त में आपको बार-बार सपने में मंदिर, भगवान की मूर्ति या फोटो दिखाई देती हैं, तो इसका मतलब है कि आप पर भगवान की कृपा बनी हुई है। जिन लोगों पर भगवान की कृपा होती है वह अमीर हो या गरीब, उन्हें हर जगह सम्मान मिलता है। अगर किसी को कम मेहनत करने पर भी सफलता हासिल होती है तो यह भगवान की ही कृपा की निशानी है। भगवान उन्हें हर परेशानियों से बचा लेते हैं। जिन लोगों से भगवान खुश रहते हैं वह हर परिस्थिति में खुश रहते हैं। उनके जीवन में भले ही कितनी दुख क्यों न हो, वे हमेशा खुशी रहते हैं। उन्हें कभी भी किसी भी परेशानियों से डर नहीं लगता। वह हर मुसीबत को आसानी से पार कर लेते हैं। कई बार ऐसा होता है कि आप किसी चीज़ को लेने के लिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन लेते वक्त आपके मन में उसे लेकर कुछ संशय आ जाता है। सब कुछ ठीक होने के बाद भी कुछ ऐसा होता है कि हमें उस फैसले को लेने से मन रोकना पड़ता है। इसका मतलब यह माना जाता है कि आपके साथ किसी देवी देवता का आशीर्वाद है, तो इसे ज़रूर समझें। छछूंदर को माँ लक्ष्मी का रूप माना जाता है। घर में छछूंदर का होना शुभ संकेत होता है। यह घर की सुख समृद्धि बढ़ने का इशारा भी देती है। तो छछूंदर को अपने घर से कभी ना भगाएं। अगर ख़ास तौर पर शाम के समय छछूंदर घर में प्रवेश करे तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है। इसका मतलब होता है कि आपको बड़ा धन लाभ होने वाला है। ध्यान रखें कि छछूंदर कभी भी भूखी न रहे, उसके लिए थोड़ा भोजन डालते रहें। इस बात का ध्यान रखें कि चूहे या छछूंदर किसी को काटे नहीं। अगर छछूंदर किसी व्यक्ति के चक्कर लगाता है तो इसका अर्थ है कि उस व्यक्ति को भविष्य में कोई बड़ा लाभ होने वाला है।
दिवाली की रात यदि छछूंदर दिख जाए तो उस व्यक्ति की किस्मत खुल जाती है। जिस व्यक्ति के घर के चारों तरफ घूम जाता है तो उस घर की सारी विपत्ति टल जाती है। सपने में देवी देवताओं के दर्शन होते हैं तो इसे भी बहुत शुभ माना जाता है। यह इस बात का संकेत है कि भगवान की कृपा आप पर बनी हुई है, क्योंकि देवी देवताओं के सपने हर किसी को नहीं आते। जिन लोगों पर भगवान की कृपा होती है उन्हें तमाम स्थितियों के बारे में पहले से ही आभास होने लगता है। तो दोस्तों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you.